हेलो गाइस वर्कम मैं जी आपको अस्विर से एक बार चैनल पर आज है गाइस कृष्ण जनमास्ट मी तो अभी ताइम हो चला शाम के साड़े पांच तो गाइस व्लोग शुरू करने से पले अब लगे चानल मेरे भाई गाइस सभी भाईयों को सबसे पहले तो हैपी कृष्ण जनमास्ट मी तो आप मेरे सामने देखी सकते हो कि मैं हाँ पर खड़ा हूं सिकला मंदीर में और मेरे सामने वो एक ब्रह्म कुमारिस्ता उन्होंने ठाकुर जी को जूलने में बिठाया हुआ है अभी तो कुछी नहीं खास सेलिब्रेशन तो नजर नहीं आएंगी तो यह फाउंटे ने किया है दूए तीन है चार है तो तुरश अभी इसे गाईस थोड़ा सा काफी अच्छे देखने को मिल रहा है तो मौसम भी एकदम से देख लो गाईस अच्छा हो रखा हुआ है अपर देखो गाई देख मंदिर की डेकुरेशन में दिखाऊंगा तो अभी बार बार से मैं दिखा रहा हूं गाईस तो यहां पर हमारा एक म्यूजिकल फाउंटेन है तो इन्होंने बंद किया हुआ है और अभी म्यूजिकल छो भी चलेगा तो दिखाऊंगा इस विलॉग में पूरा-पूरा बने कर दो कर दो दो जाएगा तो जैसे कि आपको पता ही होगा आइस कि ठाकुरजी का जनम आपको बारा बजे हुआ था इसलिए बारा बजे सबसे पहले तो धाकुर्ति को स्मान करवाया जाएगा शाही सरूम होता है वो पंचा मिलत तूम के शक्र और शयर्ट से शिम्हते में लिए कि देखेखें कि वाले को न्यवस्तर डाला उसकुर झूला में बठाया जाता है राज़ून किया जाता है देखो गाइस हैलो हैलोजन लाइट के साथ साथ में वह एक कंटिन्यूसली एक LED चल रहा है जैसे में जूम करके बाई दिखा रहा हूं और उपर की जाये तो ब्लिंकिंग बल्ब्स हैं और सारी प्रिकरम आपको दिखाता हूं गाइस दीरे-दीरे से वह देखो गाइस जैसे लाइट लाटू में कैसे लाटू में एक दम से लाइट ऐसे रेंफॉल लग रहा है कि काफी अच्छा देखने में नजारा आ रहा है गाइस काफी सूतिंग एक्स्पीरियंस है तो मैं स्पेशल अभी यह राजी सरोवर सरोवर के पास में बैठा हूं तो वेट कर रहे हैं अभी तो काफी देख रहे हैं अभी कितनी अच्छी सजावट वो रहा जी में मंदिर क्या बात है भाई तो इसको मिनी गोर्डें टेंपल भी बोला जाता है तो आज की जनमास्वी यहां पे काफी अच्छी देखने को मिलेंगी और यह देखो गाईस अंदर का नजारा तो होगा कुछ ऐसा हुआ है कि थोड़ा सा तबीयत को में थोड़ा सा खराता नहीं तो आपको और अच्छे दिखाता डेकॉरेशन लोगों नहीं डॉले भी डाले हूं मैं अमरे तो काफी अच्छी तरिक्के से हैं जनमास्वी यहां पे अमरे बी बनाई जाती है तो बने रह देखिए सकते हैं जहां पर भी मेरी नजर जा रही है क्या बाता है डेकॉरेशन नहीं बहुत जबरदस्त नजर आ रही है तो पिछले साल कोवड में इतने जावा डेकॉरेशन तो नहीं थी बट फिर भी साल इन्होंने काफी अच्छा डेकॉरेट किया हुए है तो जैसे ह बजेंगे उसके बात ठाकवर जी का पूजन करने के बाद यहां प्यातिशवाजी का नजरा भी शूरू हो जाएगा तो गाइस देखने में काफी अच्छा नजरा लग रहा है तो वो सामने जो मैं दिखा रहा हूं तो गाइस देख सकते हो काफी अच्छा एक्सपीरियंस हैं देखने में सबीके हाथ भी का सब्राइस देखिसे सकते हो कि वो सामने जो बहुत जाए लगी हुई है तो जो है जी है धुसली बार उस पर व्लॉब भी किया था और वो जी है सामने शनीदेव जी का मंदिर जयां जाब टाकि नाइट्स ऐसे जो जै डू आमने गूल ग तो अभी गाइस बच चुके हैं रात जबारा फाइनले खागरजी के बूजा शुरू हो चुकी हुई है और इसके बाद आतिश का आतिश बाजी का नजारा भी आपको दिखाऊंगा इस गाईस इस वीडियो में बालो घजा कर सकते श्वकção के आपको फ्रिए य्यक्ट कर लादा इस बचस्शे लगधब डशारा फ्रशो उड़ लगवोगध हुआ है जि सकते का इसे हphone kर भी है चाद आतिशा mean झाल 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 करते हैं यही पर एंड तो चैनल पर नहीं हो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना वीडियो अच्छी लिगए वीडियो को लाइक करना तो जैसे ही क्रिशन जी का प्रागर दे उस्तव हो जाएगा तो आपको पंजीरी का प्रशाद में मिलेगा वो भी दिखाऊंगा आप दिखाऊंगा वाला हूं तो चैनल पर नहीं हो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना तो मिलते हैं नेक्स व्लोग वे तब तक के लिए तिल जैन तेक यह नहीं है बुद्धे गाईश तो हैपी ख्रिशन जैनमस जीरू तो आल आपकी वांस अगें तो मिलते हैं गाईश रोगप लूप्गाईब में